हेलो गाइस, मेरा नाम है श्रेयस शर्मा और आप देख रहे हैं लॉ फॉर बिगनर्स। इस वीडियो में आज मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा कि बेल क्या होती है, कितनी तरीके की बेल होती है, बेल मिलने का क्या प्रोसीजर होता है, कौन-कौन से ऑफेंसेस होते हैं जिसमें बेल मिलती है और कौन-कौन से ऑफेंसेस होते हैं जिसमें बेल नहीं मिलती है। तो इस वीडियो को एंड तक देखना, आपका बेसिक कंसेप्ट बेल का क्लियर हो जाएगा।
What is bail? Bail क्या होती है? बेल का मतलब ये होता है कि आपको एक टेम्पररी रिलीज दिया जाता है पुलिस कस्टडी से, लेकिन इस गारंटी पे दिया जाता है कि जब भी इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को आपकी ज़रूरत पड़ेगी तब आप हमेशा अवेलेबल रहोगे। अब हमारे दिमाग में एक क्वेश्चन आता है कि क्या हर केस में बेल मिल जाती है? तो नहीं। उस चीज़ को समझने के लिए आपको दो चीज़ें समझनी पड़ेगी कि there there are two types of offences. दो तरीके के ऑफेंस होते हैं, एक बेलेबल ऑफेंसेस होते हैं, नॉन बेलेबल ऑफेंसेस होते हैं। जो बेलेबल ऑफेंसेस होते हैं वो section two A of C R P C में डिफाइन किए गए हैं और फर्स्ट शेड्यूल में बताए गए हैं कि ये सारे ऑफेंसेस बेलेबल हैं। जो बेलेबल ऑफेंसेस होते हैं, for example bribery, public nuisance, simple hurt, ये लेस सीरियस नेचर के क्राइम होते हैं। इसमें बेल मिलना आपका राइट होता है और इवन इसमें इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो होते हैं वो ही आपको बेल भी ग्रांट कर सकते हैं। नॉन बेलेबल ऑफेंसेस वो सारे ऑफेंसेस होते हैं जो section two A of C R P C में बताए गए हैं। नॉन बेलेबल ऑफेंसेस जो फर्स्ट शेड्यूल में नहीं इंक्लूड हैं वो सारे नॉन बेलेबल ऑफेंसेस होते हैं। For example non bailable offences की murder, rape, dowry death, attempt to murder, kidnapping, ये सारे सीरियस नेचर के क्राइम होते हैं। इसमें जो, जो पनिशमेंट मिलता है वो तीन साल से ऊपर ही मिलता है और इसमें सिर्फ मैजिस्ट्रेट होते हैं वो ही आपको बेल ग्रांट कर सकते हैं। अब आता है दिमाग में कि बेल कैसे लें, तो बेल लेने के लिए आपको एक, एक डॉक्यूमेंट दिया जाता है जिसको बोलते हैं बेल बॉन्ड। उसमें दो चीज़ें होती हैं। पहला, उसमें एक कोर्ट आपको एक अमाउंट पे करने के लिए कहता है। कोर्ट वो, वो अमाउंट कुछ भी हो सकता है, वो कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है, वो आपको पे करना पड़ेगा। और दो श्योरिटीज़ भी आपको लगेंगी। जो दो श्योरिटीज़ का मतलब ये होता है कि दो लोग आपकी गारंटी लेते हैं कि जब, अगर उन जब बेल मिल जाएगी तो आप कहीं भागोगे नहीं, उनकी गारंटी रहती है दो, दो लोगों की। अब नॉन बेलेबल ऑफेंसेस में बेल लेना आपका राइट नहीं होता है, लेकिन आप सेक्शन 437 के अंदर एक एप्लीकेशन लगाते हो मैजिस्ट्रेट को, फिर उनके डिस्कशन के ऊपर डिपेंड करता है कि वो आपको बेल देंगे कि नहीं देंगे। अब आता है एंटीसिपेटरी बेल क्या होती है। एंटीसिपेटरी बेल आपको नॉन बेलेबल ऑफेंसेस में ही मिलती है और एंटीसिपेटरी बेल आप सिर्फ हाई कोर्ट में और कोर्ट ऑफ सेशंस में लगा सकते हैं अंडर सेक्शन 438 ऑफ crpc।
एंटीसिपेटरी बेल की कुछ कंडीशन होती हैं कि आप रेगुलर ऑफेंडर नहीं होने चाहिए। एंटीसिपेटरी बेल तभी मिलेगी जब आप गारंटी लेते हो कि जब भी इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर को आपकी ज़रूरत पड़ेगी आप हमेशा अवेलेबल रहोगे। आप इंडिया छोड़ के नहीं जाओगे without the permission of court.
I hope आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए हों। अगर अभी भी कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो please guys like, subscribe and share. Thank you.